Hello, welcome back to another video तो आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले है हमने जो नया बैच श्टार्ट किया हुए 2024-2025 के लिए बीए फर्स समेश्टर में अगर आपने इंग्लिस ले रखी है और यूनिट नमबर वन हम आपका कंप्लीट करवा रहे हैं यूनिट नमबर वन पर आलड़ी दो वीडियो अपलोड हो चुकी हैं अगर आपने नहीं देखा तो प्लेज चैनल पर विजट करके देख सकते हैं पूरे इंग्लिस के स्लेबस में फर्स समेश्टर में आपको क्या पढ़ना है इस पर स्लेबस भी अपलोड हो चुकी है अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल पर विजट करके प्लेलिस्ट में जरूर देख लीचेगा तो हम डिसकस करने वाले हैं आज इसकी तीसरी वीडियो पहली वीडियो में हमने स्री औरविंदू जी के बारे में समझाता दूसरी वीडियो में हमने रविद्ना टेगोर जी के बारे में समझा आज की वीडियो में दे नंबर थ्री में हमको पढ़ना है के एस बेंकटा रमानी जी के बारे में इनके बारे में समझना है, इनके योगदान के बारे में समझना है, इनकी importance in English literature ये समझना है तो पूरा आजम समझने वाले हैं और हम अपने एक style में चीजे समझते हैं कि पहले हमको introduction, contribution, उनके famous work, इन सब चीजों के बारे में अच्छे तरीके से समझना है तो देखो अगर सबसे पहले बात करें introduction के बारे में की Kes Venketa Ramani का introduction क्या है तो सबसे पहले बात करते हैं इनका full name क्या है, Kes Venketa Ramani जी का तो इनका जो full name है वो है आपका Kaveri Pantham, Siddhartha Venketa Ramani ओके? क्या है? Kaveri Pantham, Siddhartha Venketa Ramani इनका जो जन्म हुआ ना ये सौर्ट फॉर्म है के एस का ये फुल फॉर्म है बॉर्न हुए ये 1891 में 1891 में कहां पर जन्म हुआ इनका तो इनका जन्म हुआ था तन्जोर डिश्टिक में तन्जोर जिले में तंजोर जिले के ये जो है कावेरी पटनम जो है ये जगा है ये इस्पेस है वो उस जगा पर पैदा हुए थे उके इनके फादर का नाम था सिधार्थ ऐयर इनके फादर का क्या नाम है सिधार्थ ऐयर ये जो बीच का नाम है इनके फादर का नाम है सिधार्थ ऐयर जो जाने जाते थे इनके पिता को जाना जाता था लेंडलोर्ड के रूप में मतलब वहां के जाने माने लेंडलोर्ड थे जिनको समझा जाता था या लेंडलोर्ड के रूप में देखा जाता था एक बड़े नाम था इनके पिता का इनको जाना जाता था किस रूप में? इनको जाना जाता था as a writer ये एक लेखा के रूप में जाने जाते थे, lawyer के रूप में जाने जाते थे जिन्हों ने आवाज उठाया था South Indian के ग्रामीर्ड लोगों का रूरल साउथ इंडिया के दर्द का दुख दर्द की आवाज बन करकी ये सामने आये थे, इन्होंने अपनी लेखों के थूरू, अपनी कभिताओं के थूरू, अपने कॉलम्स के थूरू, रूरल जो साउथ इंडिया के लोग थे ना, उनकी जो पेन थी, उस पेन को लोगों से इस्टार्ट हो चुका था इनका जर्म हुआ 1891 में उसके बाद 19th century आ गई थी जहां पर independence काफी तेजी से बढ़ रहा था independence की तरफ हम इफ़र्ट लगा रहे थे तो इन्होंने contribute किया Indian independence में he was a famous writer in English literature, English literature के बहुत famous writer थे English literacy के मामले में अगर आप देखोगे तो औरविंदू और अरविंद्ना टेगोर के बाद इनका नाम आता है काफी important है इनके schooling के अगर बात करें कि इनका schooling हुआ कहाँ पे इनका जो सुरुवाती time period रहा पढ़ाई का इन्होंने कहां से की तो schooling in national high school in maya varam maya varam के national high school में इनकी schooling हुई और इन्होंने graduate जो किया अपना graduation complete किया इन्होंने किया था madras christian college से madras christian college से इन्होंने अपना graduation complete किया इसके बाद 1928 में ये मिलते है रविंद्ना टेगोर जिसे 1928 में इनकी मुलाकात होती है रविंद्ना टेगोर से ये जाते हैं रविंद्ना टेगोर से मिलते हैं तो टेगोर जी इनको एक advice देते हैं कि देखे रमानी जी आप काफी अच्छा लिखते हो काफी अच्छा ही इनको मतलब लिखने में ये बहुत ही ज़ादा अच्छे थे बहुत अच्छे से ये लिखने वाला काम करते थे इनका लेक अपने आप में बहुत मालतोपूर था बहुत इंपॉर्डन था तो लिखने को देखकर के रबिनना टेगोर्जी ने इनको एडवाइस किया तो इस्टार्ट ए तमिल बीकली मैगजीन मतलब तमिल में बीकली मैगजीन लिखना इस्टार्ट कीजिए जो काफी हिल्पूल होगा क्योंकि आप लिखने में बहुत अच्छे हैं जिसमें नाम आया तमिल उलागू का और भारत मनी का कि अपना कॉलम लिखना इस्टार्ट को लोगों को अच्छा लगेगा लोग उससे नौलेज हासिल करेंगे तो इस तरह की चीज़े हुई ये अपने पास हैड पेंचार्ट पेंचार्ट रखते थे फॉर राइटिंग फ्राउं अरली डाइए मतलब सुरुवात से ही ये पेंचार्ट रखते थे मतलब पें रखा है पेपर रखा है चार्ट रखा है जो भी उन्हें समझ में आ रहा है जो भी उनकी नौलेज और एक्स्पिरियंस है शनी कि ये जब 16 साल की एज में थे थे तो उन्होंने एक स्पीच लिखा हुआ था, एक स्पीच दिया हुआथा औ प्रोटेस्टिंग पार्टिसन आफ बंगाल, पार्टेसन आफ बंगाल 1905 में होता है तो उस समय उसके against में protest करते हुए इन्होंने एक भासर दिया हुआ था और इनको mention किया गया magazine में कौन से magazine में? Indian Patriots इस magazine में इनको 16 साल की एज में mention किया गया मतलब आप समझ सकते हैं कितना ज़ादा इनके अंदर प्रतिभा थी, कितना ज़ादा इनका नाम था, कितना ज़ादा लोग इनसे प्रभावित होते थे तो उस समय magazine में इनका नाम आया अब बात करते हैं अगर इनके पहले book की, कि इनकी first book जो थी paperboards, इनके first book का क्या नाम था paperboards, जो कि best बेंगाल के बारे में बता गया था 1921 में आया हुआ था, जो कि describe करता है rural life in Bengal Bengal में जो ग्रामीड लोग है उनका जीवन कैसा है, rural life कैसा होता है ग्रामीडों का, उसके बारे में बात किया इनकी पहली nobel के बारे में अगर बात करें कि इनकी first nobel कौन सी थी, तो इनके first nobel का नाम है Morgan the Tiller, जो कि 1927 में launch होती है ये Morgan the Tiller, ये इनकी पहली nobel थी, काफी ज़्यादा famous nobel हुई इनकी, ओके, इनकी एक book थी, Condon the Patriot ये जो है, serialized किया गया सुराज magazine में इनकी जो book थी, इसको सुराज magazine में back to back back to back, back to back, serialized किया गया, serial से रखा गया in 1931 में, उसके बाद published किया गया एक book की तरह 1932 में, इतना जादा importance इनके columns थे, ओके इनके famous work में, famous books में बात किया जाए, तो जो है, sandons आता है, 1923 में होने लिखा था renaustent India आता है, जो कि 1929 में होने लिखा था कि K.S. Venkata Romani का जर्म कैसे कहां पे हुआ, उनका पढ़ाई कैसे रहा, वो किस तरह से उन्होंने काम किया, कौन-कौन से contribution किया, लोग किस तरह से जानते हैं, किस तरह से उनका importance था ये सारा कुछ इस वीडियो में हमने cover कर लिया है, I hope वीडियो में समझ में आए होगा, वीडियो में समझ में आए, पसंद आए, तो लाइक जरूर कीजिए, पहली बार चैनल पर आए, तो प्लीजिट आ चैनल, if you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, and आने बारे वीडियोच का आपको नोडिफिकेशन मिल मिलता रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लेजएगा, ओके मेरे दोस्त, तो मिलते हैं आप से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जैहिन, जैवारत!